नमस्कार दोस्तों खुश्यों की पाट्शाला के इस भाग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों पिछले भाग में हमने बात की थी Brighter Minds के प्रोग्राम Restart के बारे में कि हम हमारे मानसिक स्वास्ते को किस प्रकार और बहतर बना सकते हैं और वहें कौन से practical tips हैं जिनके द्वारा यह किया जा सकता है। दोस्तों आज के इस भाग में हम बात करेंगे अपने शारीरिक स्वास्ते के बारे में जो मानसिक स्वास्ते के साथ साथ बहुत महत्वपोर्ण है। हम सभी अपने शारेरिक स्वास्थे का ध्यान रखने के लिए ना जाने क्या क्या करते हैं, पर बहुत सारे प्रयात्न करने के बावजूट कहीं न कहीं कुछ न कुछ कमी अवश्य रह जाती है। तो क्या ऐसे कुछ और उपाए हैं जिनका पालन सरलता से कर हम अपने शारिरिक स्वास्ते को और पहतर बना सकते हैं? आज हम इन्ही सब के बारे में बात करने के लिए आमंत्रित करते हैं हमारे आज के मेमान डॉक्टर जिगनेश यालाच जी को डॉक्टर जिगनेश अलाच जी एक नैचुरोपैथ है यानि वहें प्राक्रतिक तरीकों से शरीर को स्वस्त रहने के गुर्भ हमें सिखाते हैं वहें करीब 20 स्वश्शों से अधिक उन्होंने वेस्टर रेलवेज में कार्या किया है और साथ ही वहें सर्वांगी लाइफ सॉल्यूशन्स एललपी के पाउंडर डिरेक्टर हैं उन्होंने अपनी मुहीम चिता तक चलते जाना के तहट आठ हजार से भी अधिक लोगों को स्वस्त रहने के गुर्भ सिखाए हैं तो और अधिक देर ना करते हुए मैं अमंत्रित करना चाहूंगी हमारे आज के मैमान डॉक्टर जिगने शैलाज जी को अपका खुब को बावार बहन और अमंत्रित करने के लिए I am thankful to you धन्यावाद डॉक्टर जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पहले लोग शारीरिक्ष्रम बहुत जादा करते थे उसके बार दीरे दीरे एक समय आया कि जब हम सभी ऑफिस जाने लगे और हमारा शारीरिक्ष्रम थोड़ा कम हो गया और अब हम जैसे देख रहे हैं कोरोना के समय वह समय है जब हम सब घर पर रहकर ही कार्या कर रहे हैं तो आप हमें बताएं कि क्या हमें अपने खाने को लेकर सच मुझ और सोच विचार करने की ज़रूरत बढ़ गई है क्या इसमें बदलाव करने की ज़रूरत अब और अधिक बढ़ गई है देखे सिस्टर बहन उनम बहन कोरोना काल यह जो जुमला है न यह जैसे ध्यान शब्द को बहुत हाइप किया गया है इसे तरह से कोरोना काल को भी बड़ा हाइप किया गया है कोरोना काल कोरोना काल वही हम वही सब चीजे वही लग्जरीज को और लग्जूरियश वे में शरीर को बिना कस्ट दिये शरीर पे जुलम ढार रहे हैं अच्छी तरह से ढार रहे हैं और मजे कर रहे हैं जिनके पास शायद कमानी के जरीए कम हुए है उनको तकलीफ है वरना जिनके वहां डाल रोटी की चींटा नहीं है वो बड़े आराम से बड़े मजे कर रहे हैं ये बात को एक साइब ने रखते हुए मैं एक जनरल आम बात आपसे करना चाहता हूं करोना से पहले भी हमारे जीवन में फिजिकल एक्टिविटीज काफी कम हो चुकी थी वैबाया था हमारी ओफिस इसके अंदर और या ओफिस तक जाने के लिए हमारे पास ऐसे ट्रांसपोर्ट के साधन मौजूद थे जिसमें हमारी फिजिकल एक्टिविटी कुछ नहीं हो और शहर में प्राए प्राए उसके अनुरूप रेस्टोरंस में जाके खा पाते हैं यूट्यूब्स और ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे हम ऐसे व्यंजनों को सीख के अपने घर में बनाते भी है और एक्जामपल आप सोचिए पास्ता पीजा बड़ी अच्छी चीजी सेंविच लजीज लगती है मुँमें पानी आता है या ऐसे ही कहीं अच्छे अच्छे भारी भर्खम बहुती लजीज लगने वाले विंजर हम खुबी भम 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 खाते जा रहे हैं फिसकले एक्टिवीटी कुछ भी नहीं यह सब चीजे जहाके हमारे बड़ी आत म बड़े अच्छे से चिपक जाती और फिर यह चिपकी हुई हर फूड यानि चिपका हुआ हर फूड आपको आलस गुस्सा नेगिटिवीटी द्रिणा काम के प्रती निष्ठा की कमी और मोटापा और उसके आगे चलते हुए ब्लड प्रेशर डायाबिटीज थायरोड की बीमारी कमर की बीमारी भुट्नों की बीमारी cancer मैं बोलना नहीं चाहता पर आखिर मैं cancer यह सब बगार के तौर बोनस के तौर पे टॉपिंग्स के तौर पे और अखिरकार एक लंसम पीएफ जैसे मिलता है उस तरह से हमें भेट में देखेंगे टू चेंज अवर पूर एक्कॉर्डिंग टू दन नॉन एक्टिव लाइफस्टाइल आफ आफ आवर्स अब इसको कैसे किया जाए यानि एक्टिव लाइफस्टाइल में हम क्या क्या करें प्रश्ण यही था क्या क्या करें जो हम अपने आपको एनरजेटिक पॉसिटिव एटीटूड वाले फोकॉस हम अपने आपको पा सकते हैं देखिए मैं यह नहीं कोँगा कि यह कार्भोहेट्रेट खाइए यह प्रोटीन खाइए उतना खाइए जितना पचाते जैसे मेहंद्या एक खराब चीज है ऐसे अब तो शायल होडिंग लगने ही बाकी है वरना हर डायटीशन हर प्राकुरूतिक चिकित सब्सक्राइब को गाली देने से नहीं जोगता कोई खराब चीज नहीं है वह बहुत ताकत देता है बस्तन कंट्रीज में ठंडियों के सामने जूजने की ताकत वह देता था हमारे यहां 45 मेहंदे की रोटी वगेरा सब खाते हैं कोई खराब चीज थोड़ी नहीं वीट का एकदम मुख्य भाग और वह पहले खेत में जाते थे फूप चलते थे फूप सारा हाइकिंग करते थे वारियर्स थे हमारे पंजाबी भाई बेहन वह उनुने हमें गीहूं से भर दिया हमारे देश को वो सच में खूप महिंती लोग थे आज के दिन के चलते हुए हम वो सब चीजे पचा नहीं सकते हैं इसलिए मेंदे से परेश करें गर आप और एक्जम्पल दस हजार स्टेप चले बीना अगर सोते नहीं हो यानि मेरे शब्दों को पकड़िएगा मैं असानी कहता कि सुबह उठते ही दस हजार स्टेप चलिए वह आपका ऑफिस चल रहा है बहुत जल्दी ऑफिस जाना है शाम को सोने से पहले अगर आप दस हजार स्टेप चलते टुकड़ों में मत चलिएगा ऑफिस में चले हो घर के कामकार में चले हो उसकी गिंती मत जोड़िएगा चलने के ख्याल से जब आप चलते हैं तो मेंदा आपको शक्ती देगा उसी तरह से आप जो चीज पटर और यह पचेगी परना बहुत अच्छे तरीके से मोटापा भेट में देगी और उसके साथ टॉपिंग्स के तौर पे ब्लड प्रेशर डायाबिटीज घुटनों का दर्व बाल और चंबडी का एकदम रुक्ष हो जाना ऐसी कीमती चीज़े बिना मांगे आपको भेटने लाइव फूड जिन्ना पुराख खाईए मैं मानता हूँ आपके प्रश्ण को मैंने जवाब दे दिया जी मेरा अगला प्रश्ण है था कि जैसके लिविंग और डेट फूड की पी एक अफधारना है जो हमने सुना है जिसके बारे में तो मेरा अगला प्रश्ण में यूज किया था जी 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 तो इसके पार में हमें और थोड़ा विस्तार से बताएं जीवित और मृत बोजन बहुत-बहुत सबल चीज़ है जीवन जीवन चीज़ से कहें जिसको हर कोई खा सकता है नहीं पकड़ पाया मैं जानता हूं यह यह लाइन मैं जब भी किसी सेमिनार में भी बोलता हूं तो लोग नहीं पकड़ पाया हर कोई माने हमारे सभी भाईवेन जिसों खा सकते हैं तो भी आप नहीं पकड़ पाये हो जे पता है हमारे भाईवेन माने मैं मनुश्यों की बात नहीं करता हूं हम अल्टीमेटली मावसुंधरा इस प्रुथ्वी के संतान है और उसके कितने सारे संतान है आप बैक्टेरिया से ले जिए या आंट पौधे कीडे मकोडे और सभी प्रानी हमारे भाईवेन हो रहें कि मुझी मावसुंधरा के संत जो सब खा सकते हैं वह लिविंग फूड होता है यह फिलोसॉफिकल बाते साइड में रखते हुए समझ मैं आए ऐसी भाशा में मैं अगर मैं बात करो आप रोटी पकाते हैं सुभे शाम को अगर वो रोटी मा या बीबी परोस देती है तो पुड़ा मुँ बिगाड के भी खा लेते हैं यहां हमारे गुजरात में या अगर आप नौर्थ स्टेट्स में चले जाए तो जहां रोटी का चलन है वहां पर वाजरे की रोटी अगर शाम को पकी है तो सुभे चाई के साथ या दूज के साथ मिक्स करके खा ली जाती है आप रोटी को दो दिन रख लीज खाना शुरू कर देते हैं गिटिंग मी दिस लिविंग फूड आप नहीं खाते हो तो और कोई कि मा वसुंद्रा का संतान उसे ग्राफ करना शुरू करता है अब इसके सामने डेड फूड किसे कहते हैं आपका चेवडा ले लीजिए आपका चेवडा ले लीजिए या कोई भी फरसान ले लीजिए आप 15 दिन तक 20 दिन तक 30 दिन तक आप स्टोर कर सकते हो एकदम कुरकुरा पैकेट खोलते ही अंदर से बड़ा कुरकुरा और कुरकुरा तो छोड़ो डिब्बे में भरके डिब्बे को 50 मार्क पुला तो भी खाने में मज़ा आता है तेस्टी लगता है उसको ना फंगस खाती है ना बैक्टिरिया तेल में डुबो डुबो के मार डाला है जिन्दा ही नहीं है वो फिर वो क्या जिन्दगी देगा किसी को फरसान पर रख लो पाथ साल आगे अभी जितने भी डिसिस गिना है न वो भी जाए नहीं उसको प्रेम से और यह साड़े-चार साल में बड़े आराम से पूरे घर को गैस से बड़ता रहे बड़े आराम से अगर वो स्टोर कर पाए तो किचन चलेगा उतना गैस उसको मुफ्त में मिलेगा जाए मेरी भाषा गंदी लगे पर यही कड़वा सत्य है दूसरा नेड़ पूट हम एक बहुती अच्छी लग्जूरियस चीज हर घर में पाते हैं प्रीज आप समझे आप अगर अपनी नानी या दादी से बात कर पाऊना है तो हमारे पूरे हिंदुस्तान में जो लोग थोड़े भी गरीब थे जिनको खाना नहीं मिलता था वो इज्जत से गली गली निकलते थे शाम को और उनको हर घर से जो बचा कुछा पोजन था दे दिया जाता था या अगर घर में गाय या कोई दूज देने वाला प्राणी है तो उसको वो नीर दिया जाता था पर किसी भी घर में पिछले दिन का बेंजन दूसरे दिन नहीं खाया जाता था सिवाए के बाजरे का रोटी वो सुभे दूद के साथ खाते थे या या यानि इस एल्दी थिंग बिलीव में इस एल्दी थिंग बट बाकी सबजी पाव बचा है फिर इसमें रख दो तीन दिन तक च इस लती है जाहाव कि इसमें से फिर आप और जाए अप शुर्जा का यहां मतलब बदल जाता है लीज पकड़ येगा मेरी वाइब्रेटरॉ लेवल की बातों में इंट्रेस्ट नहीं आएगा स्वाकी उन्नती में कभी इंट्रस्ट नहीं आएगा किसी की कुथली करने में रस होगा घृणा में रस होगा घुस्सा आपको नाक की तोच पे आपको मुफ्त में अपने साथ घुमता हुआ मिलेगा यह होता है डेड़ बनाने के साधनों का उप्योग करके फूड को इस तरह से ताम सिख करके खाने की प्रक्रिया इसको भी मैं डेड़ जीवन उर्जा को उन्मती ना दे डेड़ फूड है अब आप पूछोगे यह मतलब थोड़ी है के अच्छी सैंड्विच बज गई है या भाजी पाओं बज गया है तो फेंट देना है उतना ही बनाओ जितना आप खा सकते दूस्रे दीम सच बताओं। बहुत टेस्टी लगता है हर टेस्स को दीज़ मोट्य है यह कम होगा यह गई पेत तू ले मात्रा में नुए जिसमें टेस्ट की बड़ोती जाती है सिर्फ ये चार इंच यानि आपकी जिववा को पसंद है इसके नीचे जितने भी आपके पाचन दंत्र के अवयाव है वो आपको भरपूर मात्रा में गाली दियते हुए मिलेंगे और आखिरकार ठपके वो जब बढवे पर यानि म्यूटीनी पर उतर आते हैं तो वो एक बड़े हतरनाक रोप का रूप धारन कर लेते हैं आपको आज समाज में आम रूप से cancer जो देखने को मिलता है न यह ऐसी ही सवलतों का परिणाम है अलाकि उसके मूल में तो stress आता है इसके मूल में स्ट्रेस है और उसके टॉपिंग्स में उसको और बड़ा बनाने में ये डेड़ फूड ये जंक फूड ये बासी हपते हपते पर रखके खाने की प्रक्रिया हमें उसको जल्दी ग्रो करने में मदद देती है आपको 45 साल के बुड़े मौत ज्यादा मात्रा मे मिलेगी है आपको हस्बंड वाइफ जो अब एक दूसरे से कंपैक्टेबल नहीं रहे हैं ना दिल से ना शरीर से ऐसे चालीस से पच्पंद साल की उमर के बहुत सारी मात्रा में मिलेगी इस और रॉंग वेफ दिविए रॉंग वेफ इटिंग उपाया में एक्स्पिंग आंसर या एक वाइशन जी मुझे लगता है आपने बहुत गहन पहलूं पे चरचा की इसके साथ ही जो मेरा अगला प्रश्न था कि हमने सुना है डॉक्टर साब की खाने में भी वाइब्रेशन होती है तो क्या सकारात्मक वाइब्रेशन और नकारात्मक वाइब्रेशन की अबधार्ना सही है इतना सही है देखिए जिनके जिनकी उंगली पकड़के मैं अपनी स्पृरिच्वल ग्रोथ कर रहा हूं दाची जिनको दुनिया दाची के नाम से जानती है उनकी किताबे आप अगर पढ़ेंगी या उनके वीडियो देखेंगी तो आपको बढ़ी या ऐसे फूर है जो आप में नेगेटिवीटी बढ़ाते हैं या आपकी पॉजिटिवीटी बढ़ाते हैं नेगेटिव नेगेटिवीटी बढ़ाने वाले फूर्ट की लाइन बहुत कम है और मैं उसका नामकरण नहीं करना चाहता क्योंकि आपकी हर पसंद दाचीर वह ल कम या ज्यादा मात्रा में आपको वाइब्रेशन प्रदार करता है पर मैं यह आपके प्रश्ण के बहुत धेराई से उसका जवाब देना चाहता हूं कि प्रश्ण आप या मैं पूछी नहीं सकते क्यों यह जाने आर वी एक्चुली इंट्रेस्टेड इन आवर वाइब्र वाइब्रेटरी लेवल मेरी बात मेरा प्रश्ण बड़े ध्यान से सुनियेगा क्या मैं सच में अपने वाइब्रेटरी लेवल के प्रटी चिंतित हूं अगर कोई मुझे पांच बार तूछे आप कौन हो एक बार तो यूं करके बोल दो दिखता नहीं क्या अंदा है यह पांच फूट नौ इंच का शरीर नहीं दिखता तुझे इसका सीधा जवाब है मैं यानि सर्फ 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 शरीर हूं बोल चांद में मैं बोल दूं मैं वह आत्मा हूं जिसने शरीर को धारण किया हुआ है पर अगर दो डिगरी बुखार है तो हां परे जो स्परिट्व गाइड है उन्होंने कहा था कि अपनी साधना को भी साइड में रखते का हम यह प्रश्ण क्यों नहीं पूछ सकते अगर आप अपनी डाइमेंशन अपनी चेतना को बढ़ाने के या उपर ले जाने के प्रयास कर रहे हैं बहुत ही सीरियसली तब यह प्रश्ण आपके नहीं है वरना तो यानि चेतना को बढ़ाने वाला मैं आपको बोल चांकि महाशा मैं समझाओं तो अपनी चेतना को ऊपर ले जाने वाला यानि एक पेश्डी करने वाला व्यक्ति हुआ हमारे शरीर के तीन मोटे-मोटे तौर पे भाग है यह दिखने वाला स्थूल शरीर कारण शरीर यानि मेरा आत्मतत्व हायरसल और इस दोनों को जोडने वाला सुक्ष्म शरीर जो मन, चित, बुद्धी और अहंकार का बना है कारण शरीर और सुक्ष्म शरीर जन्मदर जन्मद एक ही रहते हैं बदलता तो यह सिर्फ पंच महाबूतों का चोला है और अगर मैं इसी से अपनी पैचान बनाता हूँ, तो मैं केतना के उत्थान के स्कूल में मेरा लेवल है प्री नर्सरी और जब मैं वाइब्रेटरी, फूड के अंदर रहे वाइब्रेशन की लेवल की बात करता हूँ, तो वो हो गया डबल पी एच्डी क्रॉस करके पी एच्डी गाइड के स्टडीज का मटीरियल और एक प्री नर्सरी वाला पूछे, उस किताब में जो लिखा है, उसके बारे में जानकारी दीजिये सहाब, और उसको मैं फॉलो करूँगा, तो गुजराती में हमारे एक कैवत है, लांबा बेगो टुको जाएने, मरे नहीं तो मादो थाए, यानि लंबे के बेगा अग 5% लोग मैं यानि शरीर मानते हैं, तो सहाब आपके लिए किस पूड में पॉजिटिव एनर्जी है, नेगेटिव एनर्जी ये प्रश्टन निरर्थक हो जाता है, आप तो ये जानो कि इस शरीर को कौन एकदम स्वस्त रखशकता है, क्या अमृत है जो इस शरीर को स्वस् पकड़के अपनी चेतना को उपर ले जाओ, इस ठुंखला में अगर इस प्रश्टन को मैं आपने पूछा है, ऐसा मान के कहूं, तो दसुन अपने आप में एक अमृत, उसको खाने की वीधी काफी अलग है, खाने में डालके खाने और खाओगे, तो उसके 5% ही आपको मिल 95% चले जाते हैं, यह सुआ है, वोप, I have answered your question, जी, आपने हमारे दर्शकों को बहुत ही गहन पहलों पे सोच विचार करने के लिए प्रेरित किया है, तो डॉक्टर साफ जैसा कि हमने जाना कि आपने रिसेंटली ही ब्राइटर माइंड के रिस्टर्ट प्रोग्राम का जीवन खरी के विशेशग्ये के रूप में आपका अनुप कैसा रहा? अगर हफते में अगर एक अदा बार मैं चूप भी जाओ ना, तो अपने आपको माफ करने की कगार पे भी नहीं ले जाता, अरे चलता है, I know everything वाला मामला है, जब मैंने यह प्रोग्राम किया, यह प्रोग्राम ने सबसे पहली गिफ्ट मुझे यह समझ की दी, कि I also need to take care of this gift in body, and not only body, body and brain system, इसको सही तरह से मैं अगर मावजद करता हूं, तो इसमें कितना hidden potential है, जो मुझे काम आ सकता हूं, मैं उस उम्र के दरास पे हूँ, जहां पे याद रखना एक धीरे धीरे नर्स विकार होने वाला पर सच में problem देने वाला problem face कर रहा था, इस प्रोग्राम ने, मुझे कई टेकनीक्स जिससे अवगत कराया, और उसमें महरत हांसिल करवाई, जिससे मेरी रोजमर्रा की जिंद मैंने इसको जॉइन तो किया था कि और आई खुल जाया और हमसे किसी के सामने देख कि उसकी मंद की बार टीवी पे देख लूँ, मैं बहना कोई भी निकाल लूँ पर नहीं खुल पाया, but yes, सबसे बड़ा लाब यह हुआ, कि बीबी के ताने मेरे 70-80% कम होगे, आपको मै कहीं पीचे, हॉल में कुछ बताती हूँ, उपर जाके आप भूल जाते हो, सब्जी मंडी जाते हो, तो एक अदा चीज तो यह भूल ही जाते हैं, अब यह ताना नहीं मार सकती है, शायद उसको पसंद आता हो है नहीं, मेरे लिए तो यह बहुत ही मुफ्त का सौदा हुआ यह प्रोग्राम, क्योंकि उसने यह सब चीजे, जो मेरी आम जिंदगी की काफी बड़ी जरूरते थी, उसकी समझ दी, उसके प्रती मुझे जागरत किया, और उसको निर्बूल करने के खौती आसान तरीक होते मुझे अउगर करा है। हमारे दर्शक सभी इसका पार्ट जरूर बनना चाहेंगे, पर इस समय हमारे दर्शकों को कोई एक मूल मंत्र दे, कोई भी प्राक्टिकल टिप, जिससे की वे स्वयम के साथ से का खयाल खुद रख सके। अशिस्टन प्रोसेसर है और वो कोविड को घर में ले आई, उसकी देड़ महीने, देड़ साल की बच्ची हमारे घर में है, मेरे ससूर, मेरे घर में थे और उनको दूसरा इंजेक्शन लगने पे, मैं एकदम सही बात बता रहा हूं, दूसरा इंजेक्शन लगने पे, कार में लेते हुए थे, वो देड़ साल की बच्ची हमारे बीच को मुझ रही थे, जो रेशियो से नापा जाता है, उसमें मेरी बड़ी बेटी और मेरा रेशियो सोला का था, यानि इट वास क्रिटिकल, ने ससुर, भीवी और बड़ी छोटी बेटी का 21 का था, दो दिन के अंदर मेरी बहु और यानि मेरी वाइफ और मेरी छोटी बेटी स्वस्त हो गया, चौथे दिन मैं स्वस्त हो गया और अठारवे या उन्नीस वे दिन मेरे सवस्त हो गया मेरी बेटी सभी दवाईया ले रहे थी हमने शाय भी पैरासितामोल से आगे कोई दवाई ली और फिर भी स्वस्त हो गया क्योंकि हम करीब पिछले आठ महीने से पाउडर ले रहे और फाउडर की जानकारी कोई गांदा नाम के वीडियो में में व्लिव पाउडर को छिना चwachूण करने कैनी डिए आपके दरशकों को देगा वयोग साबड़ो जिए वे वह इसांब पर सक्वमाम गिलॉपलल ग्राम आवला पाउडर कि सो ग्राम सूट पाउडर और सो ग्राम हल्दी यह आपके घर से मिल जाएगी कि सूट पाउडर और आवला पाउडर आपको पतंजली रामदेव जी बाबा के द्वारा जो स्टोर्स खोले गए उसमें आसानी से उपलब्ध हैं और बहुत अच्छी चीज़ हो देते हैं गिलोई पाउडर आपने बजार से ले लीजिए इसको मिला लीजिए और दिन की शुरुआ एक लेमन वॉटर बनाने की विधिवी मैं बताता हूं उस लेमन वॉटर के दो ग यह पाउडर को ग्राण करके दिन की शुरुआत करी आपका इम्म्यून सिस्टम बड़ा मस्बूत हो जाए बड़ा मस्बूत मैंने अपना सही में अपना एक्सपिरियंस आपको लाइफ एक्सपिरियंस पता है उतना अच्छा आपका बज्जर जैसा आपका पाइदा ही करेगी मैं आपके दर्शोकों को खुला अमंत्रन देता हूँ अगर आप चाहें तो अपनी एज या अपनी बीमारी के बारे में वो अगर मुझे वाटसप कर दे या मेल कर दे या तो इसको बेज आउच्छत बनाके इसमें क्या चीज़े एड़ की जा सकती है ये भी मैं उनको वैसे ही बता दूगा जाजी ने एक चीज़ तो बताई है अच्छा योगो वैसे ही फैलाई है क्या लेके जाएंगे इसका प्रयोग जो भी करें उसको और कोई चीज की परेज रखने की आवश्यक्ता नहीं है आप अगर प्लड प्रेशर की कोली ले रहे है आप अगर और कोई चीज के लिए दबाई ले रहे है तो लेते रहे इसको एड कर लिजे अब वो लेमन वाटर की बार करता है रात को एक निम्बू ये दो या तीन लोगों के लिए बन रहा है एक निम्बू को ककड़ी की तरह काट लीजी या चोटे चोटे पीस में है वो दो ग्लास और उसके अंदर निम्बू के छिलका निम्बू और ये भीज़ुने रखे हैं उसमें ब्लेंडर घुमा देगा है लेंडर घुमाने के बाद उसमें चार ड्लास और फानी एड़़ क्लयका तो चानिये है तो दो-दो ग्लास पीने वाले लोगों को डायाबिटीस नहीं है तो व्यक्ति दी घर में अगर शहद है यह उप्शनल है शहद है तो शहद गोल दीजिएगा और सुबह बिना ब्रश किये आराम से चेरिया सोफा में बैठ के यह दो या तीन ग्लास जितना भी ले सको उतन के साथ यह पाउडर ले लीजिए और 30-45 मिनिट्स तक और कुछ न खाईए कर सकते हैं प्रश कर सकते हैं क्योंकि अगर इसने को खड़े-खड़े लोग है तो 20% benefit कम हो जाए तो कि देड़ साल तक अगर लेते हो तो आप बहन हो इसलिए आप से शुरुआत करता हूं कि आम एक तकलीफ है आपके 20-21 साल तक पहुंते पहुंते तो लड़कियों के बालों में split hairs निकला जी डेड़ साल ले लीजिए कहां चले जाएंगे पता ही नहीं चलेगा लंबे सिल्की बाल पुरुष और स्त्री दोनों में 50% लोगों में बालों को जो आप लाइट हो जात है ना इसे लिखते तो है पर वो उसकी मात्रा जथा कम हो जाता है लोट आएगा उसके साथ साथ हो जाएगी चमड़ी में अच्छी से चमक कायम के बिना फेशल किये आपको प्राप्त हो जाएगी हां लंग्स भी उसके साथ साथ अच्छे होंगे पर आउटर बेनेफिट् आखों की रौश्णी को लेकर मेरा मैंने देखा है कि आजकल बहुत से लोगों को आखों की प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि अभी ऑनलाइन ही उनको काम करना पड़ रहा है अपना ओफिस का या बच्चों को क्लासिस तो यह प्रॉब्लम अभी आजकल हम बहुत लोगों में देख रहे हैं यह सीधा सीधा उस पर असर नहीं करता पर शरीर को स्वस्थ होते होते यह अपने आप आँखों भी हेल्थी कर लेता है पाउडर निम्बू का प्रविद्ध और नुकसान कोई भी नहीं है बजार में दस रुपय का एक निम्बू मिले तो भी दिम्मत की रा आप से सिर्फ एक मेल या एक फोन कॉल की दूरी पे हूँ इससे बड़ाए पाइटा क्या करों भूलो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर तो मुझे लगता है कि आज का प्रोग्राम हम सभी के लिए हमारे दर्शकों के लिए भी और मेरे लिए भी आई ओपनर की तरह है मतलब हमें बहुत सारी चीज़े चोटी चोटी चीज़े जिने हम इग्नोर करते रहते हैं और जिनसे चोटे चोटे बदलावों से हम अपने शरीक को स्वस्त कर सकते हैं तो आज आपने हमें सोचने पर मजबूर किया और बहुत अच्छे प्राक्टिकल टिप्स भी आपने हमें दिये तो मैं आशा करती हूं कि आज की प्रोग्राम से हमारे दर्शकों ने अवश्य लाब उठाया होगा और साथ ही अगर आपको इससे जुड़े कोई भी प्रश्न है तो आप हमारे डॉक्टर साब हैं उनको आप मेल करिए हम स्क्रीन पर अपना मेल आइडी दे रहे हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं या मुझे लिख दीजिएगा मेरे वाट्सप नमबर पर वाट्सप्री कर सकते हैं जी हर्टफुलनेस रिलक्सेशन सफाई और ध्यान की तक्निकों को निशुल सीखने के लिए हमसे जुड़े रहे आपसे विदा लेगते हैं और अगले भाग में हम फिर मिलेंगे कुछ और अनुभवी महमानों से जुड़ने के लिए कुछ और उपियोगी और आसान प्राक्टिकल टिप्स को साजा करने के लिए धन्यवाद